जय हिंद साथियों, आज की कक्षा प्रारंभ करें उससे पहले आपको बता दें कि Unacademy लेकर के आ गए हैं आपको Free Plan, जो कि अनलॉक करने के लिए आपको रेफरल कोड डालना है SUMITJAIN। आपको बता दें इस Free Plan में आपको मिलेगा 500 प्लस लाइव क्लासें जो कि एमपी के टॉप एजुकेटर द्वारा ली जाएंगी। तो इसी के साथ साथ आप अपने डाउट्स भी क्लियर कर सकते हैं। 50 प्लस एजुकेटर इसमें स्टडी कराते हैं। डेली और वीकली आपके मॉक टेस्ट होंगे, जिसमें कि आप किसी भी एग्जाम को एमपी की दे रहे हों, Free Live क्लास के साथ साथ आप जो भी एग्जाम दे रहे हों, चाहे MPPSC हो, MP Police हो, MP SI हो, MP Jail Prahari कांस्टेबल, कोई भी एग्जाम हो, आपकी पूरी तैयारी यहाँ पर कराई जाएगी। और बीस हज़ार प्लस क्विज क्वेश्चन के रूप में होंगे जिनका आप अभ्यास कर सकते हैं सभी सब्जेक्ट के। और daily T twenty free test होता है जिसमें 20 मिनट में 20 क्वेश्चन हल करने पड़ते हैं। तो आपको बता दें कि आपको Unacademy में इस Free Plan के अंतर्गत जो एमपी के टॉप एजुकेटर हैं, जो बहुत अच्छे से अध्ययन कराते हैं, वो आपको मिलेंगे। और बिल्कुल सीरीज़ बाय सीरीज़ आपको डेली लाइव क्लासों का लाभ भी मिलने वाला है। तो आप गूगल प्ले स्टोर से Unacademy app download करके आप इसका लाभ ले सकते हैं। आपको बता दें कि Free Mock Test आपको मिलेंगे टी ट्वेंटी सीरीज के, जिसकी हम जानकारी बता चुके हैं। सभी एमपी के जो प्रमुख एग्जाम हैं उसकी तैयारी आपको यहाँ पर कराई जाएगी। आपको क्या करना है, डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से Unacademy app और कोड यूज करना है अनलॉक करने के लिए। फ्री ये सब कुछ मिले उसके लिए आपको SUMITJAIN रेफरल कोड डालना है, जिससे आपको ये सब कुछ फ्री में मिल जाएगा। दोस्तों, मैं अमित शास्त्री निरंतर आपसे चर्चा कर रहा हूं हिन्दी व्याकरण के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों पर। लगभग 1000 प्रश्नों की तैयारी का हमने लक्ष्य रखा है और मुझे खुशी होती है कि कमेंट में बहुत सारे मित्र जो प्रश्न यहाँ पर प्रैक्टिस अभ्यास कराया जाता है बहुत ही सही उत्तर देते हैं। आज पुनः हम आगे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे, आप वीडियो को पूरा देखिएगा। देखें, हिंदी भाषा में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी मानी गई है? तो आपको बता दें कि हिंदी भाषा में मूलतः जो वर्णों की संख्या है वह कितनी है, बावन, फिफ्टी टू। कंफ्यूज नहीं होना है, कई बार इसमें लोग गलती कर देते हैं। अगला है, निम्न में से दंतव्य वर्ण है। दंतव्य वर्ण मतलब जिसका उच्चारण स्थान दंत है, ठीक है। तो आपको बता दें ए बी सी या डी, जल्दी से बता दीजिए। तो आपको बताएं तावर्ण जो है वह क्या है, दंतव्य है, ठीक है। ता वर्ग के पूरे शब्द ता ता दा धा, ये सब क्या है, दंतव्य है, मतलब इसका उच्चारण स्थान क्या है, दंत है। मैं आपको बता दूं, पूरी यदि आपको तैयारी क्रम वाइज करनी है तो आप यूट्यूब पर सर्च करें टॉप फिफ्टी स्टडी, ये हमारा यूट्यूब चैनल है और इसमें क्रम से आपको पूरे हिंदी व्याकरण, हिंदी साहित्य, काव्य शास्त्र सब कुछ यहाँ पर मिल जाएगा। साथ ही साथ यदि आप संस्कृत की भी तैयारी करना चाहते हैं तो बहुत सारे वीडियो वहाँ पर मिल जाएंगे। तो आप top fifty study YouTube channel YouTube पर सर्च करके Subscribe कर लें और साथ ही साथ पूरे वीडियो देखें।
अगला देखें, घा का उच्चारण स्थान क्या है। उच्चारण स्थान से संबंधित एक दो प्रश्न आते ही हैं जहां पर हिंदी पूछी जाए। तो आपको बता दें घा का उच्चारण स्थान है कंठ। क्यों? का वर्ग के सभी वर्ण का उच्चारण स्थान कंठ है, तो का खा गा घा, ठीक है, चार नंबर पे आता है उसके उस पर, तो कंठ इसका क्या हो जाएगा, घा का उच्चारण स्थान हो जाएगा। आपको हमारे बताने से पहले कमेंट में जल्दी से उत्तर लिखना है, बिल्कुल कमेंट खोल करके आप तैयार रहें, जिससे हमारा समय भी बच सके अपन सबका और ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न भी कवर हों। आगे देखें, अभिबंधन से निर्मित विशेषण नहीं है। अभिबंधन शब्द है, उससे बना हुआ विशेषण क्या नहीं है? तो आपको बता दें अभिबंध, तो ये तो अभिबंधन से बना है, अभिबंधनीय भी है, अभिबंधित भी, हाँ अभिबाधित नहीं है, ठीक है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, बी, अभिबाधित। बहुत महत्वपूर्ण है, विशेषण पूछे जाते हैं। अगला देखें, निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण शब्द संज्ञा शब्द से नहीं बना हुआ है? कौन सा ऐसा विशेषण शब्द है जो संज्ञा शब्द से मिलकर के नहीं बना है? चार ऑप्शन है, ए बी सी या डी, जल्दी से बताइए। तो आपको बता दें दैनिक, ठीक है, तो यहाँ बोले दैनिक, तो दिन क्या है, एक संज्ञा है, उससे बना है। ग्रामीण, ग्रामीण बना है ग्राम से, तो ये भी है। भारत भी एक संज्ञा है, उससे मिलकर के भारती बना है। तो बाहरी जो है वह संज्ञा शब्द से मिलकर के बना हुआ नहीं है, ठीक है। बाकी विशेषण क्या है, संज्ञा शब्द से मिलकर के बने हैं। इस प्रकार से आप इसको लगा सकते हैं। पिछले वीडियो आपने हमारे पिछले पार्ट ना देखे हो, बहुत सारे पार्ट अपलोड हो चुके हैं, तो हमारे चैनल पर आप जा कर के प्ले लिस्ट में जा कर के टॉप फिफ्टी स्टडी सर्च करें, प्ले लिस्ट में जाएं, वहाँ पर हिंदी की आपको प्ले लिस्ट मिलेगी, उसमें लगभग ज़्यादा नहीं होंगे तो बीस वीडियो अभी आपको मिल जाएंगे। निम्नलिखित में से कर्मवाच्य का उदाहरण है। देखो तीन वाच्य होते हैं, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य। तो आपको कर्मवाच्य का यहाँ पर उदाहरण बतलाना है, जल्दी से बतला दीजिए कर्मवाच्य का उदाहरण। तो कलाकार मूर्ति गढ़ता नहीं है, तो कर्तृवाच्य का हो गया। मुझे अब नहीं चला जाता, ये भाववाच्य का हो गया। नानी द्वारा कहानी सुनाई गई, यही है कर्मवाच्य का, नानी द्वारा कहानी सुनाई गई, ठीक है। मैं प्रतिदिन खेल खेलता हूँ, ये तो कर्तृवाच्य का उदाहरण हो गया, ठीक है। इस प्रकार से कर्मवाच्य का क्या हो गया, नानी द्वारा कहानी सुनाई गई, याद रखिएगा। अगला देखें, राम नहीं जाता है, वाक्य का भाववाच्य में परिवर्तन रूप होगा। राम नहीं जाता है, भाववाच्य बनाना है, तो हमने ट्रिक बताई थी, इसको पढ़ाया है पूरा। तो राम से जाया नहीं जाता है, क्या हो जाएगा, राम से जाया नहीं जाता है, भाववाच्य हो जाएगा।
वह दौड़कर चलता है, वाक्य में क्रिया है। वह दौड़कर चलता है, जल्दी से बताइए कमेंट में उत्तर, कमेंट खोल करके रखें। तो वह क्या, वह दौड़कर चलता है मतलब पहले दौड़ता है फिर चलता है, तो वह कौन सी क्रिया हो जाएगी? पूर्वकालिक क्रिया, मतलब पूर्व में दौड़ रहा है फिर चल रहा है, इसलिए क्या हो जाएगी? पूर्वकालिक क्रिया यहाँ पर हो जाएगी। निम्नलिखित शब्दों में से स्त्रीलिंग शब्द को पहचानिए। दोस्तों क्वेश्चन पसंद आ रहे हो तो वीडियो एक बार लाइक जरूर कर दीजिए। तो स्त्रीलिंग शब्द आपको पहचानना है कि इसमें से स्त्रीलिंग क्या है। तो संसार तो स्त्रीलिंग है नहीं, क्योंकि अपन एक उदाहरण वाक्य लगा लिया करें, जब भी आपको कोई शब्द पहचानने है कौन सा लिंग, तो एक वाक्य जोड़ लिया करें। संसार असार है, सामान्य बोले स्त्रीलिंग नहीं है। गौरव खाता है, स्त्रीलिंग नहीं है। हम समुदाय में रहते हैं, स्त्रीलिंग नहीं है। अश्वनी खेलती है, ये स्त्रीलिंग हो जाएगा। अश्वनी के लड़कियों के नाम भी होते हैं, हाँ कभी कभी लड़कों के भी रख देते, लेकिन अश्वनी जो शब्द है वह बड़ी ई बाद में आ रहा है, इससे भी लगा सकते हैं वह क्या है, स्त्रीलिंग है। आगे देखें, वाक्य को समाप्त करने के लिए जिसका प्रयोग किया जाता है उसे कहते हैं। जब वाक्य समाप्त हो जाता है तो अपन क्या लगा देते हैं, ऐसा लगा देते हैं के बाद ए चिन्ह लगा दिया, तो उसको क्या कहते हैं? तो आपको बता दें कि उसको कहते हैं पूर्ण विराम। क्या कहते हैं? पूर्ण विराम। यहाँ अल्प विराम दिया, अल्प विराम तो ये होता है, ऐसे थोड़ा सा लगा देते ना, ठीक है, इस प्रकार से है। आगे देखते हैं महत्वपूर्ण प्रश्न, ऐसे ही बहुत सारे ऐसे प्रश्न आपके लिए लेकर के हम निरंतर आ रहे हैं। वाच्य के कितने प्रकार के होते हैं? वाच्य तीन प्रकार के होते हैं, पहले ही बता चुके, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य, याद रखिएगा। दुष्कर शब्द का समानार्थी, समानार्थी बताना है मतलब पर्यायवाची। दुष्कर का क्या हो जाएगा? दुष्कर मतलब जो बहुत कठिन हो, ठीक है, कठिन। आगे आगे है, निम्नलिखित में से कर के अनेकार्थी हैं, ठीक है। कर, कर मतलब एक हाथ तो होता है, सूंड भी होता है, लेकिन श्रेष्ठ नहीं होता, इसलिए अलग हो गया। यहाँ पर एक पक्षी भी नहीं होता कर मतलब। तीसरा है वस्तुओं पर, इसलिए उपयुक्त सभी भी तो हो गई नहीं क्योंकि ये नहीं है। अब तीसरे ही बच रहा है इसमें से, ऐसे हमें लगा लेना चाहिए कभी भी पेपर में हो, कैसे हमें उत्तर को पहचानना है, नहीं बनते हुए भी आप उत्तर पहचान लोगे। आप हमारे वीडियो देखें, ऐसा अभ्यास निरंतर हो जाएगा। तो वस्तुओं पर लगाए जाने वाला कर एक ये है, एक कर मतलब हाथ है, अपन नहीं बोलते कर पात्र हाथ, और एक सूंड, इसको भी क्या बोलते हैं, कर, अनेकार्थी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा उपसर्ग संस्कृत का नहीं है?
संस्कृत के उपसर्ग हमने हमारे channel top fifty study YouTube channel पर संस्कृत के बहुत सारे वीडियो डले हैं, उस पर हमने एक सूत्र बताया था आपको संस्कृत के कितने उपसर्ग हैं, बाईस। उसका सूत्र क्या था? प्रा, परा, अप, सम, अनु, अब, निस, निर इत्यादि जो सूत्र था। तो उसमें देखो सबसे पहले तो अनु आ गया, ये तो है, अब है, प्रा भी है, हम उपसर्ग नहीं है, ठीक है। तो प्रा भी है संस्कृत का उपसर्ग, अनु है, अब है, हम नहीं है, याद रखिएगा। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? हम। कार प्रत्यय से निर्मित नहीं है कार। अब देखो कार लास्ट में पहले देख लो कार किस किस में लगा है, लगभग चारों में लगा है, ठीक है, लगभग चारों शब्दों में लगा है। तो अब थोड़ा हमें पहचानना पड़ेगा, तो उसके लिए सबसे पहले देखें कुंभ में कार जोड़ने से कुंभकार सही बन रहा है, अर्थ सही आ रहा है। कला में कार जोड़ने से कलाकार, तक्ष में कार जोड़ने से तक्षकार। लेकिन बे कोई शब्द, बे शब्द नहीं होता, बे प्लस कार, तो बे कोई शब्द नहीं है जिसका अर्थ हो, इसलिए बेकार क्या प्रत्यय से निर्मित नहीं है, कार प्रत्यय से। बाकी कुंभ में कार लगा दो कुंभकार, कला में कार लगा दो, कला भी शब्द है, कुंभ भी एक शब्द है और तक्ष भी एक शब्द है, ठीक है, ऐसे ही लगा सकते हैं। कर शब्द का अर्थ नहीं है, अभी देखो आया था कर शब्द का, अब आप जल्दी से कमेंट कर दीजिए, जल्दी से बता दीजिए। हाथ था, किरण भी था और सूंड भी था, गधा नहीं है कर का, ठीक है, तो इसका उत्तर हो जाएगा डी, गधा। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से सही अर्थयुक्त शब्द युग्म छांटिए। सही अर्थयुक्त शब्द युग्म छांटना है निम्नलिखित में से। तो शब्द युग्म, शब्द युग्म आप सभी लोग जानते हैं कि युग्म रूप से रहते हैं, मतलब एक साथ। तो ग्रंथि का अर्थ यहाँ पर डी हो जाएगा। वैसे ग्रंथि का अर्थ गांठ होता है और ग्रंथ का अर्थ पुस्तक होता है, ठीक है। जलज का अर्थ यहाँ पर बादल है, ठीक है, लेकिन जलद ठीक नहीं है। तो यहाँ पर सही अर्थयुक्त अपन को छांटना, तो ग्रंथ का अर्थ होता है गांठ और ग्रंथ का अर्थ होता है पुस्तक, इसलिए बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। बाकी तीन में गलत दिया हुआ है। कैसे गलत दिया हुआ है यदि आपको इसको पहचानना है तो आपके लिए बता दें कि क्षति मतलब हानि सही है, लेकिन क्षिति मतलब दोष नहीं होता, क्षिति मतलब तो पृथ्वी होती है। अम्ब मतलब अवश्य नहीं होता है, अम्बु मतलब तो जल होता है, ठीक है, इसलिए जलद मतलब बादल ठीक है और जलद मतलब जलज मतलब बादल ठीक है, लेकिन जलद मतलब कमल ठीक नहीं, इसलिए डी बिल्कुल परफेक्ट है। चले आगे बढ़ें। भयभीत का समास विग्रह होगा। भयभीत ये पंचमी समास का सबसे प्रसिद्ध उदाहरण है, संस्कृत में लिया जाए। हिंदी में तो अपादान समास का सबसे जो तत्पुरुष समास के अंतर्गत अपादान आता है उसका सबसे प्रसिद्ध उदाहरण है। तो जल्दी आपको बता दें कि भय से भीत, ठीक है, भीत्यर्थानाम भय हेतु, ये संस्कृत का सूत्र है, इसमें बताते हैं कि भय के अर्थ में पंचमी विभक्ति होती है, भय से भीत। ठीक है, तो भय भीत, भय से भीत पहला हो जाएगा। आगे देखें, द्वंद्व समास का उदाहरण नहीं है। द्वंद्व समास के लिए हमने बताया था आपस में दो चीज़ों के बीच में द्वंद्व होता है, वो दो चीज़ें विपरीतार्थक भी हो सकती हैं। तो अब द्वंद्व समास का उदाहरण नहीं है, आपको बताएं। कपड़े लत्ते ये तो है, बोलते ही हैं अपन इसमें। पान तबाकू ये भी एक साथ जुड़े रहते हैं। राग विराग ये भी ठीक है। घर घर, घर घर में द्वंद्व नहीं हो रहा क्योंकि वहाँ तो एक ही से हैं, घर और घर समान नहीं होना चाहिए। ठीक है, घर घर नहीं है। बाकी कपड़े लत्ते, पान तमाकू, राग विराग, इनमें क्या है, द्वंद्व समास है। कोई भी आपका इससे संबंधित क्वेश्चन हो तो आप कमेंट में लिख दिया करें, जो आपको बात समझ में ना आ रही हो तो उसकी हम बताने का प्रयास करेंगे। आगे चर्चा करें उससे पहले आपको कुछ बेनिफिट बता देते हैं Unacademy ऐप के। मैंने आपको शुरू में Free Plan के बेनिफिट तो बताए थे, अब मैं वो महत्वपूर्ण बेनिफिट बताने जा रहा हूँ। यदि आप subscription प्लान लेते हैं Plus subscription, तो आपको बता दें कि उसमें आपको कंप्लीट सिलेबस के अनुसार आपका पूरा बैच मिलेगा, वीकली मॉक टेस्ट होंगे। आप अलग-अलग बैच हैं, 10 महीने के लिए भी आप MPPSC Prelims का भी बैच ले सकते हैं और प्रत्येक मतलब मंथ में नए नए सेशन लॉन्च होते हैं, आप उनका भी लाभ ले सकते हैं। 2 year Foundation Batch भी है, अभी मैं आगे सबके प्राइस भी बताऊंगा। बहुत महत्वपूर्ण आपके लिए बैच हैं। T twenty days target MPPSC Prelims launch every month होता है, उसका भी लाभ ले सकते हैं। और 3 मंथ के लिए भी बैच बनाया जाता है। आप एमपी की कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, MP forest, MP police constable, MP sub inspector या फिर किसी भी एमपी के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप इस subscription प्लान का लाभ जरूर लें। इसमें 50 प्लस टॉप एमपी के जो एजुकेटर हैं जिनको कई वर्षों का अनुभव है, पर डेली आपकी लाइव क्लास लेंगे और एक मंथ में आपको 2500 प्लस लाइव क्लास मिलेंगी Unacademy ऐप के माध्यम से। डाउट क्लियरेंस सेशन होगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको क्लासें मिलेंगी और नोट्स भी उपलब्ध कराए जाएंगे। 20,000 प्लस आपको एमसीक्यू क्वेश्चन इसमें मिलने वाले हैं, तो आप ज़रूर से लाभ लें। और Unacademy ऐप को डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है, MPPSC Vyapam चुनना है, उसके बाद प्लस पर जाना है और प्लस पर जाने के बाद यहाँ पर आएगा गेट subscription. तो यहाँ पर आपको जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके लिए प्लान खुल करके सामने आ जाएंगे, जिसमें मंथ मंथ का प्लान है 1440 का, 3 मंथ का है 3600 रुपये का, 6 मंथ का है 6480 का, 12 मंथ का है 7920 का और 24 मंथ का 11450 रुपये का प्लान है। आप कोई भी प्लान लें, यदि आप चाहते हैं कि हमें कुछ छूट मिले तो आपको 10% डिस्काउंट विशेष रूप से दिया जा रहा है। आपको रेफरल कोड याद रखना है SUMITJAIN, उसको जैसे ही आप डालेंगे तो आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा। आप Free Live classes कोर्स का आनंद ले सकते हैं, अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं और जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसको क्रैक कर सकते हैं। आगे देखते हैं आगे आगे देखें किस समूह में यण संधि रहित शब्द है। यण संधि से रहित शब्द है, बाकी यण संधि होना चाहिए लेकिन उससे रहित कौन से उसमें शब्द है, तो चलिए अपन छांट लेते हैं। अन्वित यण संधि का उदाहरण है, क्योंकि हमने आपको बताया था या, वा, रा और ला, ठीक है, इन शब्दों के पहले कोई आधा शब्द जुड़ा होगा तो ये ट्रिक थी कि वो यण संधि होती है। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे बा में आधा शब्द जुड़ा है, यहाँ पर या में आधा शब्द जुड़ा है, यहाँ में भी आधा। तो आप हमारी ट्रिक से ही आप हमारे चैनल टॉप फिफ्टी स्टडी पे जाएं, संस्कृत का वीडियो देख लें, तो आपको एक बार में हमेशा के लिए संस्कृत के संधि बनने लगेगी। तो अन्वित, अन्वित में भी है, सख्युचित में न्यून में है। ठीक है, तो इसमें तो हो गई। अब देखें पितृनुमति, पितृधन अनुमति से इसमें भी यण संधि है। ठीक है, यद्यपि यदि प्लस अपि में भी यण संधि है, यदि प्लस अपि में भी क्या है, यण संधि है। और अगला है षडानन, नहीं इसमें नहीं है भैया, षट प्लस आनन, इसमें तो व्यंजन संधि है षडानन में, तो ए बी उत्तर इसका हो जाएगा कि ये यण संधि से रहित है। इसके दो तो ठीक है पितृनुमति और ये, लेकिन षडानन में नहीं है। बाकी मातृ प्लस आनंद मात्रानंद बन जाएगा, नद्यर्पण नदी प्लस अर्पण, दिव्यागमन देवी प्लस आगमन, ठीक है ये हो जाएगा। तो देवी प्लस ऐश्वर से देवेश्वर बन जाएगा यण संधि में। प्रत्युपकार प्रति प्लस उपकार से प्रत्युपकार बन जाएगा यण संधि में। नद्युर्मी नदी प्लस उर्मी से नद्युर्मी बन जाएगा। तो इस प्रकार से ये सब कुछ यण संधि के उदाहरण हैं, इतने सारे आप देख लीजिए। और ये भी दो हैं, केवल एक षडानन्नी है। इस प्रकार से आपका बहुत सा अभ्यास, एक प्रश्न में आपके कई प्रश्न निपट गए। ऐसे हमें पढ़ना है, ऐसी ही तैयारी हम पहले कई वीडियो में ला चुके हैं और आगे ला रहे हैं। इसलिए मैं कह रहा हूं कि यदि तक अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर आप यूट्यूब पर सर्च करें, इसको सब्सक्राइब कर लें। निम्नलिखित में से कौन से शब्द में विसर्ग संधि है? अब विसर्ग संधि आपको बतलाएं तो अभी हमने ट्रिक बताई थी कि आधा शब्द जुड़ा होगा या के पहले तो, तो यण संधि होती है, तो अति प्लस अधिक से क्या बन जाएगी, अत्यधिक में यण संधि, मतलब इसमें नहीं है भैया, विसर्ग पूछ रहे। अब मनोकूल, मनोनुकूल, तो मनाह प्लस अनुकूल से मनोनुकूल यहाँ पर बनता है, तो ये विसर्ग संधि का उदाहरण है, मनाह प्लस अनुकूल से। ठीक है, बाकी उत्तम दिया है तो ये भी नहीं हो जाएगा। तन्मय तत्धन्मय, ये व्यंजन संधि का उदाहरण है, तत्धन्मय से तन्मय बन जाता है। आगे देखते हैं टेढ़ी कीर होना, मुहावरे का सही अर्थ आप बता दीजिए, जल्दी से बता दीजिए फटाफट, ए बी सी या डी कमेंट में उत्तर दें। तो आपको बता दें टेढ़ी खीर होना मतलब होता है कठिन काम करना, ठीक है, याद रखिएगा। आगे पिछले वीडियो ना देखे हो तो छोड़िएगा मत दोस्तों, प्लेलिस्ट में जा कर के जरूर देख लीजिएगा। मौके का फायदा उठाना के लिए लोकोक्ति है। मौके का फायदा उठाना कई लोग उठाते हैं भाई, तो उसकी सही लोकोक्ति यही है कि भैया बहती गंगा में हाथ धोला, अपन नहीं कहते भैया मौका मिला ऐसा हमने भी बहती गंगा में हाथ धो लिया, तो वही मौके का फायदा उठाना मतलब बहती गंगा में हाथ धो लेना। अष्ट का तद्भव होगा, अष्ट मतलब होता है आठ, अष्ट संस्कृत में बोलते हैं, आठ उसको हिंदी तद्भव रूप में। आगे देखते हैं, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा तत्सम नहीं है? तत्सम शब्द नहीं है निम्नलिखित में से, जल्दी से बता दीजिए। चार शब्द यहाँ पर दिए हैं। कुसुम तो तत्सम है, फूल का अर्थ है, भूसी का भी है, वंश भी। हाँ, नेह नहीं है, नेह तत्सम नहीं है, याद रखिएगा। नेत्र जो है ना उनको तद्भव में नेह कहते हैं, तो ये तत्सम नहीं है नेह, इस शब्द को आप याद रखिएगा। तो ऐसे अभी इतने वीडियो पे आज हमने चर्चा कर ली, बहुत लंबा वीडियो भी ना हो और थोड़े थोड़े प्रश्न हमें याद भी होते जाएं, क्योंकि हम बहुत लंबा कर दें आपको एक साथ सत्तर अस्सी प्रश्न बता दें, याद नहीं कर पाए तो क्या मतलब, इसलिए हम थोड़े थोड़े पच्चीस पच्चीस तीस तीस प्रश्न लेकर के आ रहे हैं। आप प्रत्येक वीडियो को देखें, दस बारह मिनट में यदि आपको इतने क्वेश्चन होते हैं और आपके पेपर में कुछ क्वेश्चन भी आ गए तो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाएगा। तो आप हमारे चैनल से जुड़े रहें और इसी तरह अध्ययन करें।